नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी के जाने के बाद सीएम आवास से बाहर निकले हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ईडी की पूछताछ नहीं पूरी हो सकी है। केंद्रीय एजेंसी एक दिन और उनसे पूछताछ कर सकती है, जिसकी तिथि बाद में तय होगी। ईडी की टीम करीब सात घंटों की पूछताछ के बाद सीएम आवास से बाहर निकली है। ईडी के जाने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी सीएम आवास से बाहर निकले। उन्होंने आवास के बाहर अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि उन्होंने कोई चोरी नहीं की है, डरने की कोई बात नहीं है। जो भी आफत आएगी वे सबसे आगे खड़े होकर मुकाबला करेंगे। झारखंडी डरने वाले नहीं हैं। रांची में जमीन घोटाला मामले में ईडी की टीम ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ की है। इधर सीआरपीएफ के 10 वाहनों से भारी संख्या में जवान सीएम आवास के चारों तरफ पहुंचे थे। जवान हीट प्रूफ जैकेट के साथ पूरी तैयारी से लैस थे। अलग अलग टुकड़ियों में सीएम आवास के चारों तरफ लगाए गए थे। सीएम आवास में बेसब्र दिखे विधायक। राजधानी रांची के हिन्नू स्थित ईडी कार्यालय से लेकर सीएम आवास तक शनिवार को गहमा गहमी थी। इधर पुराने सीएम आवास में सत्ता पक्ष के विधायक जुटे थे। सुबह से विधायकों का आना जाना लगा रहा। गठबंधन के सारे विधायक देर रात तक सीएम आवास में डटे रहे। ईडी अधिकारियों की पूछताछ के बाद विधायक बेसब्र थे, खबरों की पड़ताल में लगे थे। बेसब्र विधायकों के लिए दिन काटना मुश्किल हो रहा था। टीवी मोबाइल देखकर समय गुजार रहे थे। कुछ विधायक सीएम आवास में टहल रहे थे, क्षेत्र के लोगों से बातचीत भी कर रहे थे। सीएम आवास के बाहर का दृश्य कुछ और था। झामुमो कार्यकर्ता सड़क पर थे, वहीं मीडिया कर्मियों की आपाधापी भी थी। बाहर के दृश्य उतारने के लिए छायाकार की भाग दौड़ रही थी। पुलिस प्रशासन के आला अधिकारी मोर्चा संभाल रहे थे। डीसी, एसपी, सिटी एसपी, आधा दर्जन से अधिक डीएसपी मुख्य सड़क पर नजर रखे हुए थे। वहीं अधिकारियों की गश्त जारी थी। देर शाम तक ईडी के अधिकारी सीएम आवास में थे। पूछताछ के बीच विधायकों का सब्र टूट रहा था। वहीं कार्यकर्ताओं को कड़ाके की ठंड भी सता रही थी। सीएम हेमंत 22 जनवरी को 2500 युवाओं को देंगे ऑफर लेटर। झारखंड के स्थानीय युवाओं को निजी क्षेत्र में 75% नियोजन सुनिश्चित करने की दिशा में राज्य सरकार लगातार आगे बढ़ रही है। इसी कड़ी में सीएम हेमंत सोरेन 22 जनवरी को 2500 युवाओं को निजी क्षेत्र में ऑफर लेटर सौंपेंगे। रांची के होटवार स्थित खेलगांव के टाना भगत स्टेडियम में हुनरमंद युवाओं को Arvind textile, Kishore export, Shri Ganpati Christian, urban design private limited, matrix Catholics, Valencia apparels एवं ओरिएंट क्राफ्ट टेक्सटाइल कंपनियों के लिए ऑफर लेटर सौंपा जाएगा। इससे पूर्व मुख्यमंत्री के निर्देश पर प्रमंडल स्तरीय रोजगार मेला का आयोजन कर करीब छप्पन हजार युवाओं को निजी क्षेत्र में ऑफर लेटर दिया जा चुका है।
Jharkhand मौसम, कड़ाके की ठंड व शीतलहरी से लोग परेशान हैं। अभी कोहरे से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 21 से लेकर 24 जनवरी तक सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं 25 व 26 जनवरी की सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान सभी की निगाहें 22 जनवरी को अयोध्या राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मौसम पर टिकी है। आपको बता दें कि 22 जनवरी की सुबह में कोहरा रहेगा, इसके बाद आसमान आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं धनबाद में हाड़ कांपा देने वाली ठंड से आमजन के साथ साथ पशु पक्षी भी बेहाल हैं। ईडी की पूछताछ खत्म होते ही एक्स पर ट्रेड करने लगा हेमंत भैया सबसे बढ़िया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से प्रवर्तन निदेशालय ईडी के अधिकारियों की पूछताछ खत्म होने के बाद सोशल मीडिया साइट एक्स पर हेमंत सोरेन जबरदस्त ट्रेंड करने लगे। ट्रेंडिंग की वर्थ था हेमंत भैया सबसे बढ़िया। हेमंत सोरेन की पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा और उनके समर्थकों ने एक्स पर अलग अलग तरह से प्रतिक्रिया देनी शुरू की। केंद्र सरकार, भारतीय जनता पार्टी और केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी के बारे में गंभीर टिप्पणियां की। इससे पहले हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री आवास के बाहर उनके समर्थन में बैठे झामुमो कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि भाजपा के लोग उनको फंसाने के लिए षड्यंत्र के जाल बिछा रहे हैं। सरकार बनाने के बाद राज्य में सर्वांगीण विकास के साथ साथ हम लोगों ने उनके षड्यंत्रकारी जालों को कुतरा है। हम आगे बढ़ रहे हैं। अब उनके ताबूत में हम आखिरी कील ठोकेंगे। आप घबराइए मत, हेमंत सोरेन हर एक कार्यकर्ता के साथ खड़ा रहेगा। हुंकार महारैली में उमड़ेगा कुर्मियों का जनसैलाब। कुर्मी समाज की बैठक शनिवार को पुराना विधानसभा सभागार धुरवा रांची में संपन्न हुई। इस बैठक की अध्यक्षता टोटेमिक कुर्मी समाज के मुख्य संयोजक शीतल ओहदार ने की है। इस बैठक में Jharkhand से कुर्मी और कुर्मी नामधारी संगठनों के अध्यक्ष और प्रतिनिधि शामिल हुए। टोटेमिक कुर्मी विकास मोर्चा, कुर्मी विकास परिषद, आदिवासी कुर्मी विकास मंच, आदिवासी कुर्मी समाज, Jharkhand कुर्मी महासभा, बाईसी कुटुंब, कुर्मी संस्कृति मंच सहित चौदह संगठन शामिल हुए। कुर्मी समाज के अगुआ शीतल ओहदार ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा है कि कुर्मी जनजाति पर चौतरफा साजिश हो रही है। आज अनुसूचित जनजाति की सूची में सूचीबद्ध करने और कुड़माली भाषा को संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल करने की लड़ाई को कमजोर करने की भी साजिश की जा रही है। इसी कड़ी में भाजपा और कुछ राजनीतिक पार्टियां कुछ एसटी बिचौलिए नेताओं को विरोध करने के लिए पालतू बनाकर रखी है, जो लगातार कुर्मियों का विरोध कर रहे हैं। साजिश के तहत 18 फरवरी को होने वाली हुंकार महारैली को रोकने के लिए मोराबादी मैदान की अनुमति देने में रोड़े अटकाए जा रहे हैं, लेकिन कुर्मियों को रोकना संभव नहीं है।
रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दिन झारखंड के इक्यावन हजार मंदिरों में होंगे अनुष्ठान। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के आह्वान पर 22 जनवरी को अयोध्या जी में हो रही श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दिन झारखंड के इक्यावन हजार से अधिक मंदिरों में सुबह 10 बजे से धार्मिक अनुष्ठान, पूजन, भजन, कीर्तन, हनुमान चालीसा पाठ, सुंदरकांड पाठ, श्री रामचरितमानस का पाठ किया जाएगा। यह बात विश्व हिंदू परिषद के प्रांत अध्यक्ष मंचम सिंह ने रांची के मोराबादी में प्रेस वार्ता कर कही है। उन्होंने कहा है कि अयोध्या राम मंदिर में हो रहे कार्यक्रम का राज्य के हजारों मंदिर परिसर में लाइव प्रसारण की भी व्यवस्था की जा रही है। इसकी तैयारी में समस्त हिंदू समाज के साथ विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल सहित राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सभी अनुषांगिक संगठन, सभी धार्मिक, आध्यात्मिक, सामाजिक संगठन, मंदिर समिति के लोग लगे हुए हैं। अयोध्या जी में हो रहे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में सम्मिलित होने का परम सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। इससे वास्तव में उनका जीवन धन्य हो गया है। तीस जनवरी से स्पर्श कुष्ठ जागरूकता पखवाड़ा। उपायुक्त गढ़वा शेखर जमुआर की अध्यक्षता में जिला स्वास्थ्य समिति की एक बैठक राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम एवं राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत समाहरणालय के सभा कक्ष में हुई। बैठक के दौरान civil surgeon Garhwa doctor Ashok Kumar द्वारा उपस्थित सदस्यों को स्पर्श कुष्ठ जागरूकता अभियान 2024 के बारे में बताया गया। साथ ही तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के विषय के भी जानकारी दी गई। इस मौके पर जिला कुष्ठ निवारण पदाधिकारी सह नोडल पदाधिकारी एनटीसीपी डॉक्टर कौशल सहगल द्वारा कुष्ठ उन्मूलन एवं तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत किए गए विभिन्न गतिविधियों, प्राप्त किए गए उपलब्धियों एवं आगामी किए जाने वाले विभिन्न जागरूकता अभियान के बारे में पीपीटी बनाकर प्रोजेक्ट के माध्यम से स्लाइड प्रदर्शित कर बताया गया। तेईस जनवरी को तोरपा आएँगे मुख्यमंत्री। अबुआ आवास योजना को लेकर 23 जनवरी को आयोजित होने वाले कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल होंगे। कार्यक्रम तोरपा के एनएचपीसी मैदान में कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। कार्यक्रम की तैयारी को लेकर उपायुक्त लोकेश मिश्रा की अध्यक्षता में समाहरणालय सभागार में बैठक किया गया। बैठक में उपायुक्त ने उक्त कार्यक्रम को लेकर विधि व्यवस्था और सुरक्षा व्यवस्था संधारण, यातायात व्यवस्था और अन्य व्यवस्थाओं को सुदृढ़ करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा है कि कार्यक्रम को लेकर सभी विभाग अपनी अपनी तैयारी पूरी कर ले, सभी आपस में समन्वय स्थापित कर कार्य को गति प्रदान करें। उन्होंने कार्यक्रम को सफल बनाने का निर्देश दिया है। जेजेएमपी के चार उग्रवादी गिरफ्तार। पलामू के पांकी थाना क्षेत्र के बिहरा गाँव से पुलिस ने जेजेएमपी के चार उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। इनमें धर्मेंद्र कुमार भुइयां, सतन उरांव, जगन उरांव और राजू साहू शामिल हैं। पुलिस ने उनके पास से दो देसी कट्टा, लाल रंग से लिखा हुआ एक पर्चा, चार सादा पर्चा, दो मोटरसाइकिल, तीन मोबाइल व पाँच हजार नगद बरामद किया है। इस संबंध में पलामू एसपी रिश्मा रेशम ने बताया है कि पुलिस को सूचना मिली थी कि पांकी थाना के सीमावर्ती क्षेत्र में विकास कार्य में लगे ठेकेदारों और आंगनबाड़ी निर्माण में लेवी की वसूली के लिए जेजेएमपी के दस्ते द्वारा बार बार परेशान किया जा रहा है। पुलिस को यह भी पता था कि जेजेएमपी का एरिया कमांडर धुरवा उर्फ राजू राम द्वारा संगठन के सदस्यों के माध्यम से पर्चा बंटवा कर लेवी की मांग की जा रही है।
जिसके बाद पुलिस ने एक टीम का गठन किया। रांची के अधिकांश निजी स्कूल कल बंद रहेंगे। अयोध्या में सोमवार को श्री राम लला की प्रतिमा प्राण प्रतिष्ठा के दौरान रांची में भी कई धार्मिक आयोजन होंगे। इसे देखते हुए रांची के अधिकांश निजी स्कूल बंद रहेंगे। स्कूल प्रबंधन ने शोभा यात्रा और घर मोहल्ला में होने वाले कार्यक्रम के लिए स्कूल को बंद रखने का फैसला किया है। डीपीएस रांची के प्राचार्य डॉक्टर राम सिंह ने कहा है कि शहर में होने वाले कार्यक्रम को लेकर बच्चों को किसी तरह की परेशानी न हो, इसलिए कक्षाएँ स्थगित कर दी गई है। रांची सहोदय कॉम्प्लेक्स ने भी स्कूल बंद रखने का निर्णय लिया है। तीन मिनट में अढ़ाई केजी दही खाकर बने विजेता। मेधा डेयरी और Indian dairy association Jharkhand chapter की ओर से मेधा दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता 2024 का आयोजन शनिवार को किया गया। डेयरी प्लांट में आयोजित प्रतियोगिता में रांची और आसपास के 210 प्रतिभागियों ने भाग लिया। तीन मिनट में दही खाकर तीन वर्गों, महिला, पुरुष एवं वरिष्ठ नागरिक में पुरस्कार प्राप्त किए हैं। समान वर्ग श्रेणी में तीन मिनट में चौवालीस वर्षीय विनय कुमार सिंह ने 2.53 किलो दही खाकर पहला पुरस्कार जीता है। वहीं 48 वर्षीय मनोज मिश्रा ने 2.535 किलो दही खाकर दूसरा और 26 साल के उत्तम ने 2.413 किलो दही खाकर दूसरा स्थान हासिल किया है। धन्यवाद।